अगर आपके घर पर भी कोई सर्दी जुकाम से परिशान है तो बनाइए टमाटर का ऐसा सूप जो टेस्टी भी होगा और सर्दी को भी दूर कर देगा कुछ दिन पहले मैंने भी ऐसा ही कुछ किया जब मेरी बेटी को काफी सर्दी जुकाम हो गया था तो इस रेसिपी के लिए आपको चाहिए जाहिर दौर पर कुछ टमाटर और साथ में कुछ खड़े मसाले और लहसुन वा अद्रक जैसे कि फोटो में देख रहा है मैंने खड़े मसालों में लिये हैं लौंग, काली मूटी, लाइची, तेजपत्ता, साबुत धनिया और जीरा लहसुन अद्रक के साथ इन सभी मसालों को दरदरा पीस ले या फिर कूट ले मैंने इन अद्रक कूटने वाले हमाम दस्ते में ही कूट लिया है इसके बाद इसे क्यूप्स में कटे हुए टमाटर के साथ मिला ले अब एक मोटे तले वाला बरतन या कढ़ाई लेकर उसमें ये सारी सामगरी डाल दीजे फिर इसमें दो चमच कूकिंग ओल डाल दीजे और इसके बाद मीडियम आज पर इस मिश्रन को पका ले तो-तिन मिनट में जब ये मिश्रन पक जाए तो इसमें गलास पानी डाल दे और अब आपका सूप तैयार होने वाला है तो इस सूप को धीमी आज पर 5-7 मिनट तक पकने दे मैं ये वीडियो यहीं तक शूट कर पाई हूँ लेकिन इसके आगे की बात ये थी कि जब ये मिश्रन पूरा पक जाए यानि सूप बनकर रडी हो जाए तो आप इसे इसी तरीके से भी खा सकते हैं मतलब पीने के साथ साथ खा भी सकते हैं और अगर आपको सरिफ रनिंग वाटरी सूप चाहिए तो आप ये सारा मिश्रन छानी से छान ले और उसके बाद एकदम गरम गरम पतला रनिंग वाटर टाइप का सूप पी ले और उसके बाद रजाई रोड कर आप से सो जाए इससे आपको पका पका गैरेंटी है कि सर्दी से काफी राहत मिलेगी झाल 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